इस दुनिया में अगर सबसे अच्छी कोई चीज है तो वो है प्यार। प्यार यदि एक तरफा हो तो यह भ्रम हो सकता है। लेकिन अगर प्यार दो तरफा हो तो यह संजोग होता है। संजोग और भ्रम से भरी यह कहानी शुरू होती है। मानवी और मीत के कॉलेज के समय से। मानवी और मीत अपने कॉलेज में मैस में बैठे हुए बाते कर रहे थे। मीत अब तो हमारी ग्राजवेट भी कंप्लीट हो गई है और तुम्हें अच्छी जॉब भी मिल गई है। मेरे घरवाले तो मुझे जॉब करने के लिए अलाव नहीं करेंगे। लेकिन तुम तो अच्छी खासी चॉब पर लग गए हो तो मैं कहना चादी थी कि अब हम शादी कर ले। हाँ हमें शादी कर लेनी चाहिए लेकिन इतनी भी क्या जल्दी है। मानवी मुझे थोड़ा समय दो। तुम तो मुझे ऐसे ही बातों से बहलाते और बात में कुछ नया बहाना बना दोगे। कसम से इस बार मैं कोई भी बहाना नहीं बनाओंगा। मैंने कहा न बाबा मैं तुम से शादी करूंगा तो करूंगा। इतना प्यार ना किया करो मीत कहीं ऐसा ना हो कि मेरी जान ही निकल जाए। मीत तुम्हारी जान तो मेरे कि जरूरत शायद नहीं है वह हसने लगता है वहाँ पर उनकी दोस्त प्रीत आती है क्या बाद चल रही है दोनों लव बर्द्स में अगर कहो तो मैं भी यहाँ पर बैठ जाओ क्यों नहीं, बैठो प्रीत मानवी मुझे शादी के लिए बोल लही है मैंने मानवी को कहा कि मुझे थोड़ा से मैं और दो उसके बाद मैं खुदी ममी पापा से बात करके तुमसे शादी कर लोगा हाँ, तुमने सही कहा मीत, वैसे भी अभी तो तुम्हारी जॉब शुरू होने वाली है उसकी बाद सेटल होने में कितना टाइम लगी कुछ पदा थोड़ी न होता है मानवी, तुम्हें मानना तो पड़ेगा, मीत सही कह रहा है और रही बाद शादी की, तो वैह तुम्हारे अलावा किसी और का थोड़े ही है मीत तुमसे ही शादी करेगा अच्छा, मैं चलता हूँ, मुझे कुछ काम है मीत वहाँ से चला जाता है मानवी प्रीट से बोली प्रीट, मैं सच में मीत से बहुत प्यार करती हूँ उसके बेना जीने का तो मैंने सोचा भी नहीं है कहीं ऐसा ना हो, कि हम दोनों को अलग होना पड़ जाए मीत एक गरीब परिवार से है मानवी चिंता ना कर अगर प्यार सचा हो तो परिणाम भी अच्छा ही होता है चल अब घर चलते है मानवी अपने घर आ जाती है मानवी को घर में घर आता देख मानवी की मम्मी आओ मेरी गुडिया, मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है मानवी अपने ममी के साथ कमरे में चली जाती है मानवी हमारे घर जो आए है तो बहुत बड़ी लोग है उनका एक लौता बेटा माधव तुम्हें बहुत पसंद करता है वह तुम्हारे रिष्टे के लिए आए है रिष्टा लेकर और चुप हो जाती है क्यों क्या हुआ बेटी तुम्हें कोई प्रॉब्लम है इस रिष्टे से मामा यू नो कि मैं किसी और से प्यार करती हूँ मुझे नहीं पता कि माधव कैसा लड़का होगा लेकिन मीत मेरे लिए सब कुछ है मुझे नहीं लगता कि भगवान ने उससे अच्छा लड़का कोई बनाया होगा वे मुझे कितना समझता है कितना प्यार करता है मैं उसके साथ हमेशा खुश रहूंगी मामा मीत? आखिर कौन है यह मीत? कहां रहता है? कितनी प्रॉपर्टी है उसके पास? मामी उसके पास कोई प्रॉपर्टी तो नहीं है लेकिन वे बहुत ही टालेंटिड है और मुझे पता है कि एक दिन वे हर मुकाम हासल करेगा जिससे मुझे हर खुशे मिल पाएगी बेटा तेरी गलती नहीं है यह उम्र ही ऐसी है हमको सिर्फ सपना अच्छा लगता है लेकिन सपनों को हकीकत में बदलना कोई आसान खेल नहीं होता तुमने मुझे तो यह सब बोल दिया अपने पापा को मत बोलना वर्ना उन्हें लगेगा कि उनकी परवरिश में कोई कम ही रह गई होगी जो तुने उनके साथ यह सब किया तब है पापा की आवाज आती है मानवी बेटा जरह धराओ तुमें किसी से मिलवाना है मानवी जाने लगती है यह लड़की एक्तम से पागल है इसके रिष्टे वाले आये हैं और यह ऐसे ही जा रही है मम्मी मानवी को रोकते हुए बोली अरे रुक, ये कपड़े तो सही कर ले और सर पर पल्लू रख ले तब उनके पास चाना मम्मी मानवी के गले में पड़े दुपट्टे को उसके सर पर रख कर अब तुम पापा के पास चाओ मानवी को आदा देख मानवी के पापा का दोस्त डॉक्टर महरा मन में सोचता हुआ ये लड़की तो सच में बहुत सुन्दर है मैंने इससे सुन्दर लड़की आज तक कभी नहीं देखी माधव की माई से देख कर बहुत खुश होगी आओ बेटी, बैठो और खॉलिच की पढ़ाई कैसी चल रही है? जी अंकल, सब सही चल रहा है तो आगे का क्या प्लान है तुम्हारा? कोई जॉब बगेरा करना चाहती हो? जी अंकल, मेरा तुमन है जॉब करने का लेकिन ममी पापा इसके लिए राजी नहीं है कोई बात नहीं बेटा जिस गर में शादी होगी, फिर वही तुम्हारे ममी पापा होंगे वो जैसा कहेंगे, वह सही करना हाँ भाई साहब, आपने बात तो सही कही है शादी के बाद मानवी पर हमारा भला क्या हक होगा? उझे तो लड़की बहुत पसंद है बाकी मैं माधव की ममी से बात करके बता दूँगा अच्छा भाई साहब, अब मैं चलता हूँ और वह बाहर निकल कर अपनी महंगी कार में बैट कर वहां से चला जाता है इनकी कार भी कितनी महंगी है सच में, उनके घर शादी करके था हमारी लड़की के भाग ही खुल जाएंगे लेकिन मानवी रोते हुए अपने कमरे में चली गई ये क्यों रो रही है? इससे क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ इसको, इससे मैं बाते करती हूँ आप तब तक जाकर समान ले आएं उन दोनों की बाते बाते बाहर खड़ा हुआ मानवी इस फ़र कुछ नहीं बोली तुम भी कैसी बाते कर रहे हो, तुम्हें पता है कि ये प्यार-फ्यार कुछ ही दिनों के लिए होता है, बाद में सब पश्तावा ही रह जाता है, ये वही शादी करेगी जहां हम चाहेंगे लेकिन मानवी लेकिन वेकिन कुछ नहीं, जो मैंने कह दिया सो कह दिया, मानवी की शादी उसी घर में होगी, माधव के साथ अगले दिन कॉलज में मानवी उदास पैठी थी, प्रीत वहाँ पर आई, क्या हूँ मानवी, तुम इतनी उदास के हो, क्या पता हूँ यार, मेरे मामी पापा ने मेरी लिए लड़का देख लिया है, वो मुझे देखने के लिए आय थे, लेकिन तू तो चानती है कि मैं मी मानवी रोने लगती है, प्रीत उसे गले लगा कर बोली, नहीं पगली ऐसे नहीं रोते, मुझे पता है तुम मीत से प्यार करती हो, और मीत भी तुम्हें बहुत प्यार करता है, मैं हमेशा यही चाहती हो कि तुम दोनों एक हो जाओ, प्रीत एक मुस्कान के साथ वापस ब है रही है, नहीं तो मेरी आखी तो बिल्कुल भी नम नहीं है, तो अब तुम मुझे जूट बोलोगी, मुझे तुम्हारे खुशी, गम उदासी, सब कुछ पता चल जाता है, तो तुम मुझे जूट तो नहीं बोल पाओगी, अब बताओ मुझे क्या हुआ है, मैंने कहा कुछ नहीं हुआ, तो मुझे बताओ तो कि क्या हुआ है, मैं सब कुछ सही कर दूँगा, क्या सही करोगी तुम, तुम कुछ नहीं कर सकते मीत, तुम बोल कर तो देखो, तुम जो कहोगी मैं करूँगा, तुम उचसे बाते करना बंद कर तो, मैं तुम से बिल्कुल बाते नहीं करना चाहती, मानवी वहां से रोते हुए चली जाती है, मीत को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि यह हो क्या रहा है, वह प्रीत से बोला, प्रीत मानवी को क्या हुआ, प्रीत ने अपने हाथ हिलाते हुए बोला, मुझे क्या बता, मुझे तो कुछ बताया नहीं, जब से ऐ ऐसे ही बैठी है बस रोए जा रही है मीट कॉलिज से अपने घर वापस आ गया उसका भी बिलकुल मन नहीं लग रहा था वह मानवी को फोन करता है लेकिन मानवी का नंबर स्विच आफ था यह मानवी को क्या हुआ? अच्छानक से अतना बदलाव क्यों? मानवी ऐसी तो नहीं थी फिर वो यह सब क्यों कर रही है? उसके कमरे में आती हुई प्रीद बोली मीट मुझे लगता है कि तुम्हें मानवी को अभी उसके हाल पे छोड़ देना चाहिए क्योंकि वे बहुत परिशान है तुम उसे और परिशान ना करो मेरी बात मानो और कुछ समय के लिए सब कुछ भगवान के उपर छोड़ दो मेरा सब कुछ तो मान भी है मैं उसे खुछ से ज़ाधा प्यार करता हूँ मैं तो उसके बिना रहने का सोच भी नहीं सकता और आज उसने इतनी आसानी से मुझे कह दिया कि हमें बात नहीं करने चाहिए मीत के आखों से आसु गिरने लगती है प्रीत उसे गले लगा लेती है बस कर यार सब सही हो जाएगा भगवान पर भरोसा रख जहां प्यार सच्चा होता है वहाँ सब कुछ सही हो जाता है तो चिंता ना कर प्रीत वहां से चली जाती है मीत खिड़की के पास बैठ जाता है शाम होने वाली थी लेकिन बैठे बैठे कब सुबह हो गई मीत को पता ही नहीं चला वे वही खिड़की के पास बैठा रहा और मानवी के बारे में सोचता रहा सुभे जब सुभे गाडियों की अवाज आने लगी तम मीत का ध्यान हटा मुझे एक बार तो मानवी से मिलना चाहिए वो शायद किसी बात को लेकर मुझे नराज है और मैंने भी तो उससे शादी के लिए सीधा भोल दिया कि मुझे अभी कुछ समय और चाहिए हो सकता है उसे मेरी बात बुरी लगी हो मुझे उससे मिलकर माफी मागनी चाहिए मैं उसकी सबसे फेवरेट चॉकलेट लेकर उससे बात करने के लिए जाओंगा मीत घर से निकला रास्ते में उसे प्रीत मिली मीत तुम कहां जा रहे हो? बड़ी जल्दी में लग रहे हो? हाँ, मुझे आज मानवी से बाते करनी है मुझे उससे पूछना है कि वह मुझे क्यों बात करना नहीं चाहती? आकिर ऐसा हो क्या गया है? तो तुम मानोगी नहीं, लेकिन तुम अभी कहां जा रहे हो? तुम्हे पता है ना, मानवी को सबसे ज़्यादा चॉकलेट पसंद है तो मैं उसकी पसंद की चॉकलेट लेने उस मॉल में जा रहा हूँ जहाँ पर हम पहली बार मिले थे ठीक है, तुम जाओ, मुझे तो कॉलेज जाना है क्रीट कॉलेज के लिए चली जाती है मीट शहर के सबसे अच्छे मॉल में जाता है और एंट्री करते ही बोलता है यहाँ पहली बार मैं मानवी से टकराया था तब तो मुझे पता भी नहीं था कि वो मेरे ही कॉलेज में पढ़ने वाली है कितना अच्छा पल था वो, जब मानवी मुझे पहली बार मिली थी मीट चॉकलेट लेने चला जाता है और चॉकलेट लेकर वापस आ ही रहा होता है वह देखता है, मानवी खड़ी होकर किसी लड़के से बात कर रही है मीट वहाँ पर जाने लगता है तब तक वह लड़का चला जाता है मीट मानवी के पास पहुच कर कौन था वो? मानवी मीट को वहाँ पर देखकर थोड़ा घबरा गई कोई नहीं, बस ऐसे ही क्या मतलब कोई नहीं? तुम किसी लड़के के साथ थी ना? कौन था वो? मैं किसी के साथ रहू, किसी से बात करूँ तुम्हें क्या मतलब? मैंने तुम्हें कहा था ना मुझसे बाते ना करो तुम्हें समझ नहीं आथा क्या? अब यहाँ पर तमाशा मत बनाओ, मुझे चाने दो मीत हाथ में पकड़ी चॉकलेट वही पर गिराता है और वहाँ से चला जाता है मीत के जाने के बाद मानवी आखों में आसू भरकर सारी चॉकलेट उठाती है अब मैं तुम्हें क्या ही बताऊंगी बस मैं इतना जानती हूँ कि मैं तुम्हें प्यार करती हूँ और बहुत ज्यादा प्यार मीत पाजी चला जाता है मानवी चौकलेट उठा कर रोनी लगती है मीत अपने घर पहुच कर आखिर मानवी अपने को समझने क्या लगी है वो मेरे प्यार को ठुकरा कर किसी और की हो गई है उससे इतनी बड़ी बेवफाई की उमीद तो मैंने सपनों में भी नहीं की थी वो चाहती है कि मैं उससे बाते कर ना छोड़ दू पैसा बिलकुल भी नहीं करूंगा मैं उसके किये की सजा जरूद दूँगा मानवी तुमने मेरा प्यार देखा है अब मेरी नफरत देखना मीद कॉलेज के लिए निकलता है मीद को देखकर प्रीत उसके पास आती है क्या हो अमीद तुम मानवी से मिलकर आ गए नाम नलो मेरे सामने उसका वो बहुत बदल चुकी है वो मेरी मानवी नहीं हो सकती मानवी मुझसे बहुत प्यार करती थी वो मेरी मानवी कभी नहीं हो सकती ऐसा कहकर वे रोने लगता है मीद मैंने तुमे पहले ही कहा था कि उसे उसके हाल पर छोड़ दो लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी मुझे पता है कि वह तुमसे प्यार नहीं करती तो तुमसे दूर ही हो जाओ तो अच्छा है न लेकिन मैं तनी आसानी से उससे दूर नहीं जाओंगा उसने जो मेरे साथ किया है मैं उसका बदला जरूर लोंगा मीद प्यार में बदला नहीं लिया जाता तुमने मानवी को प्यार किया अगर मानवी तुम्हें प्यार नहीं करती तो उसमें मानवी की कोई गलती नहीं है प्यार चीज ही ऐसी है वह जिससे हो जाए तो लगन से होती है और जिससे ना हो तो लाख कोशिश करने के बाद भी नहीं होती क्या मतलब है तुम्हारा? मानवी मुझे प्यार करती थी मानवी तुम्हें प्यार करती थी? तुम्हें प्यार करती नहीं है मीत प्यार को प्यार से जीता जाता है अकर तुम भी मानवी से बदला लेने की सोचोगे मुझे नहीं लगता कि तुम कुछ हासल कर पाओगे और वैसे भी तुम नहीं चाहते न कि मानवी किसी दर्द में रहे तो क्यों उसके सिंदगी में दर्द देना चाहते हो सही कह रही हो मानवी ने मिरे साथ जो भी किया लेकिन मैं तो उससे प्यार करता हूँ मुझे आज पता चला है मेरा प्यार एक तरफा प्यार था मैं मानवी को प्यार करता रहा और वो मिरे साथ धोका ही करती रही खेल होनी को जो मन्जूर था वो हो गया अब ना तो मैं मानवी के रास्ती में आऊंगा और नहीं मानवी को दिखाई पड़ूंगा मानवी के घर तू क्या सोच रही है बैठे हुए मैंने तुझे कहा था ना उस लड़के को भूल जा वह सिवाई दर्द के तुझे और कुछ नहीं दे सकता माधव को देख उसके पास किसी चीज की कमी नहीं है वह तुझे राने की तरह रखेगा मैं तेरी माँ हूँ मैंने भी कुछ सोच के ही ये फैसला लिया होगा माधव और माधव की मा तुझे मिलने आ रही है तुझे मैंने जैसा कहा है वैसा ही करना मैंने कब कहा कि मैं तुम्हारे विप्रीट चाऊंगी तुम मेरी मा हो और मुझे भी पता है तुम जो कह रही हो वे गलत नहीं होगा तुम जैसा बोलो कि अब मैं वैसा ही करूँगी मानवी की बाद सोनकर उसके पिता बोले मुझे अपनी बेटी पर नाज है मानवी अपने पिता की बात सुनकर मन में सोचती है शायद यही मेरी गलती है कि मैं तुम्हारी बेटी हूँ तुम्हारी बेटी होने का फर्स मुझे अपने प्यार को कुर्बान करके चुकाना होगा मी इतना जाने मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा लेकिन मैं क्या करूँ हालाद ने मुझे इतना मजबूर कर दिया है कि मैं चाहकर भी कुछ नहीं कर सकती वहाँ पर मान्धवर उसकी मां आती है मानवी की मम्मी आओ बेहन जी आओ हम आपका ही वेट कर रही थे भड़ी देर कर दिया अपने आने में आउंटी जी मैं तो ममी से कबसे कह रहा था कि जल्दी चलो जल्दी चलो लेकिन ये हैं कि घर का काम ही खत्म करने पर लगी रही बेहन जी अब तुम ही इन बच्चो को समझाओ कि घर का काम छोड़ कर भलाओ ऐसे थोड़ी ना कहीं आया जाया जाता है घर का काम भी तो जरूरी होता है अब हमें आने में कभी देर नहीं होगी क्योंकि जब मानवी बहु बनकर हमारे घर चली जाएगी तो फिर घर का सारा काम वही तो किया करेगी मेरे पास तो बस खूमने का है समय बचेगा बेहन जी बात तुब आप बिल्कुल सही कही है हाँ बैठो मैं अभी मानवी को बिलाती हूँ अरे मानवी बेटा सरा पानी लेकर आना मानवी पानी लेकर माधवर उसकी मा के पास जाती है जैसा माधव की पिता ने बताया था ये तो उससे भी कहीं ज्यादा सुन्दर है मानवी के सर के उपर दुपटा रखा हुआ था बहन जी आपकी लड़की सुन्दर ही नहीं संसकारी भी है परना आज के टाइम में भला कौन अपने सर पर पल्लू से ढखता है मुझे तो लड़की बहुत पसंद आई माधव, माधव तू कुछ कहना चाहेगा मैं तो अपने दिल की बाद तुमसे पहले ही कहा चुका हूँ मम्मी अब मुझे कहने के लिए बचा ही क्या है अच्छा मेहन जी अब हम चलते हैं अरे इतनी जल्दी कैसे अब ही तो आप लोग आई हो चाहे नाश्तर तो कीजिए अब तो आना जाना लगा ही रहेगा हम बाद में आकर चाहे पी लेंगी वैसे भी मुझे ऑफिस का बहुत काम करना है मैं इतना ही समय निकाल पाया मुझे माफ कीजिएगा मैं अगली बार फिराओंगा अब अगली बार तो माधव परात लेकर ही आएगा और हमारी बहु को अपने साथ हमारे घर ले जाएगा माधवर उसकी माँ वहाँ से चलने लगती है मानवी के पिता जी आते है अरे बेहन जी इतनी जल्दी भी क्या थी जाने की अपनी विदाये तो लेते जाईए। पिता हाथ जोड़कर माधव की मा माधव के साथ महंगी कार में बैठ कर चलने लगती है। रास्ते में माधव की मा हम ही लगता है कि हम किसी गरीब परिवार से रिष्टा जोड़ रही है। तुम ही देखो हम लोग पहली बार उनके घर गए और उनोंने हमारी हतेली पर 500 रुपे रख दिये। इतने गरीब लोगों की घर तेरा रिष्टा मुझे तो कुछ बात जमी नहीं। अरे मा आप भी ना मैं उनके पैसो से थोड़ी ही न शादी कर रहा हूँ। मैं तो उस लड़की से शादी कर रहा हूँ। तुमने देखा नहीं वो कितनी अच्छी है। पैसो का क्या है मा, पैसे तो मैं और कमालूंगा, भस मुझे जीवन साथी अच्छा चाहिए। हाँ बेटा, बात तो तेरी सही है, लेकिन मैं भी गलत नहीं हूँ। रिष्टा हमीशा अपने बराबरी वालों से ही करना चाहिए, पर तेरी पिता जी तो नह जाने किस मिट्टी के बने हुए हैं, उन्हें तो कितना ही समझा लो, कोई फरक नहीं पड़ता। माधव और माधव की मा अपने बड़े घर में आ जाती हैं, माधव के पिता उनको देख कर आ गए तुन दोनों हमारी होने वाली बहु को देख कर, तो कैसी लगी तुमें। लड़की तो बहुत अच्छी लगी है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वह हमें कुछ दहीज वहिज दे पाएंगे, मैं तु कहती हूँ, कहीं और अपने लड़के का रिष्टा कर देते हैं, आखिर हमारे लड़के में कमी ही क्या है। ये तुम क्या क्या रही हूँ, मैंने माधव की पसंद की लड़की से उसकी शादी पकी की है, हमारे बेटे की पसंद से बढ़कर हमारे लिए कुछ नहीं है, तुम बस अब शादी के तयारियां करो। मानवी चाए को कप में डालने लगती है, कि तभी एक कप नीचे गिर कर तूट जाता है, कप की अवास से माधव की मां की आँख खोलती है। ये भगवान, सुभे सुभे क्या नुकसान कर दिया। वे उटकर आती है तो देखती है कि मानवी के हाथ से कब गिर कर तूट गया है। तुम्हें आई एक दिन भी नहीं हुआ, और तुम्हें इतना महंगा कब तोड दिया। तुम्हें पता भी है इसकी कीमत कितनी थी। तुम्हें कैसे पता होगा, यह कब कितना महंगा था। तुम्हारे बाप की घर तो ऐसे कब थे ही नहीं न। यह तुम क्या क्या रही हो, आते ही बहु पर रॉब दिखाने लगी। तुम्हें इस सीरियल देखकर सीरियल वाली सास होती जा रही हो। आप तो चुपी रहिए, आप और माधव ने मिलकर मेरी सपनों को चकना चूर कर दिया है। तुम्हें पता है, जब मेरी बेहन के बेटे की शादी हुई थी, उनकी बहु ने मुझे सोनी की अगुठी दी थी। इसके घरवालों ने तो माधव को भी कोई खास कीमती अगुठी तक नहीं दी। यह सुनकर मानवी बहुत उदास होती है। मेरी सास मुझे करीब होने का एहसास करा रही है। मेरे पिता ने मुझे ज्यादा कुछ नहीं दिया, इसमें मेरी क्या कलती। छोड़ो, मेरे पती मुझे अच्छे मिले हैं, भागी से मुझे क्या लेना है। माफ कीजीगा माजी, मैं आगी से ऐसी कलती दबार नहीं करूँगी। वे कप को समेट कर डस्पिन में डाल देती है, शाम में माधव ऑफिस से वापस आता है, मानवी के तब्यत खराब होने के कारण वे बैट पर लेटी हुई थी। उसने कभी सोचा भी नहीं था, लगता है मुझसे बहुत बड़ी गल्दी हो गई है, मैंने जैसा माधव को समझा था, ये तो बिल्कुल वैसा नहीं है, अगर आज मीत मेरे पास होता तो वह मुझे बैट से उटने को भी नहीं देता, और माधव ने तो मेरे पती होने का र प्रीत बोली, मीत तुमने अपना ये क्या हाल कर लिया है, किसी के जाने के बाद खुद को ऐसी सजा ना दो, जो तुम्हारा था ही नहीं, उसे लेकर इतना परेशान के हो रही हो, तो मैं क्या करूँ, मेरा मन किसी भी चीज में नहीं लग रहा है, मैं जिन्दा ही क्यो मुझे समझ जी नहीं आ रहा, तुम पागल हो गए हो, खुद के बारे में सोचो, आखिर क्या कमी है तुम में, तुम एक अच्छे लड़के हो, समझदार भी हो, और अब तो तुम्हारी जॉब भी लग गई है, खुद को इतना काबिल बना लो कि तुम्हें किसी जीज की क कमी ना पड़े, लेकिन मानवी कि कमी तो कोई पुरा नहीं कर पाएगा न, वो मेरे जिन्दगी थी, तुम गलत सोच रहे हो, जिन्दगी वही होती है जो भगवान ने हमें दी है, और किसी के बिना कोई मरता नहीं है, समय सब कुछ भुला देता है, समय के साथ सब कुछ सह प्रीद मीत को गले से लगा लेती है, दर से भरा मीत जब प्रीद के गले लगता है, तो उसे बेहत ही सुकून मिलता है, वे अपनी आखे बंद कर कुछ समय तक प्रीद के गले से लगा रहता है, मीत क्या हुआ, छोड़ो मुझे मीत का ऐसा व्यवार देख प्रीद बोली, तुम्हें हो क्या गया है मीत, खुद को समभालो, मैं खुद को समभाल नहीं पाऊंगा प्रीद, मुझे किसी के साहरे की जरूरत है, क्या तुम मेरा साहरा बनकर मेरे साथ चलोगी? प्रीद यह सुनकर घबरा जाती है, वह बोली, यह तुम क्या कह रही हो, मानभी को तुमसे दूर हुए, अभी कुछ दिन भी नहीं हुए, और तुम उसके प्यार को भूल बैटे हो, तुम उसे भूलकर मेरे साथ रहना चाते हो, मैं तो सिर्फ तुम्हारी दोस्त हूँ नहीं, तुम गलस समझ रही हो, मैं तो एक दोस्त की हैसे से ही तुमसे इससे बोल ला हूँ, जब तक मैं सही नहीं हो जाता, तब तक तुम मेरे साथ ही मेरे घर पर रहो, मैं प्रॉमिस करता हूँ, कि तुम्हें किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होने दूँगा तो मानवी को ही प्यार करता है मीत के बारे में सोचते हुए प्रीत अपने घर जाती है ये मीत को आज क्या हो गया था वे मुझे लेकर इतना सीरिस क्यों था लेकिन आज उसके गली लगकर मुझे जो फीलिंग आई वे है फीलिंग्स मीत के लिए मुझे पहले कभी नहीं आई क्या मैं मीट से प्यार करने लगी हूँ नहीं, मीट बस मुझे अच्छा लगता है मैं उसे प्यार तो नहीं करती और वैसे भी मीट तो परिशान है इसलिए उसने मुझे इस तरह से खुद में समेट रखा था लेकिन मैं क्या करूँ मैं भी तो उस पलको भुला नहीं पा रही हूँ मुझे भी लग रहा है कि मैं मीत की क्लोस हो जाऊँ क्या यह करना सही होगा मानवी मेरे बारे में क्या सोचीगी मुझे नहीं लगता यह सही होगा प्रीट अपने सोफे पर बैठ जाती है उधर मीद परिशान सा अपने घर में बैठा हुआ था आज जो मैंने प्रीत के साथ किया क्या वो सही था? कहीं उसे बुरा तो नहीं लगा? वो मेरी सबसे अच्छी दोस्त है मानवी के बाद एक वही तो है जो मुझे अच्छे से समझ सकती है लेकिन मैं क्या करूँ? मैं परिशान ही इतना था कि मुझे कुछ ख़बर ही नहीं रही प्रीत की आगोश में आकर मुझे जो सुकून मिला वो बस मैं ही जानता हूँ वही सुकून मुझे हर बाद चाहिए मानवी अब मेरी लाइफ में नहीं है मानवी सुबह उठकर माधव के लिए नाष्टा बना रही थी मानवी कहा हो तुम मुझे नहाने जाना है मेरे कपड़े निकाल दो अभी आई मैं आपके लिए नाष्टा बना रही थी आप तब तक नहालो मैं कपड़े निकाल देती हूँ माधव नहाले के लिए चला जाता है मानवी उसके कपड़े निकाल रही थी तभी माधव के फोन पर एक कॉल आती है माधव का फोन रिंग कर रहा है वो तो नहाने गया है मुझे ये फोन उठाना चाहिए या नहीं मैं इसको उठा ही लेती हूँ कभी फिर बाद में मुझे पर पांधव गुस्सा करे कि मेरी important call को तुमने receive नहीं किया यह सोचकर मानवी call receive कर लेती है call की दूसरी तरफ से कहा हो जान और कितना फेट कर आओगे तुमने मुझे से कहा था तुम जल्दी मेरे पास आओगे लेकिन तुम अब तक घर से नहीं निकले और मेरी सौधन कैसी है अब तक तुम्हारे मन की बाद भी पूरी हो गई तो कब उससे चुटकारा पा रहे हो मैं तुम्हारा फेट कर रही हूँ चल्दी आजा कॉल कट हो जाती है यह सब सुनकर मानवी के पैरो दले जमीन किसक गई थी यह क्या हो रहा है आकर किसकी कॉल होगी माधव की फोन पर माधव ने मेरे साथ शादी नहीं कीपल कि मुझे धोका दिया है मानवी उदास मन से माधव के कपड़े निकाल कर माधव को देती है और वापस किचन में जाकर नाष्टा बनानी लगती है मैं चलता हूँ मा शाम को आने में थोड़ी देर हो जाएगी सुनिए मैंने नाष्टा रेडि कर लिया है तुम नाष्टा करके तो चले जाओ क्या मैं तुम्हारा टिफिन भी लगा दू ओफिस के लिए मुझे जादा हमदारी दिखाने की जरूरत नहीं है एक तो तुम लेट उटका नाष्टा त्यार कर रही हो यह कोई नाष्टे का टाइम है मैं ओफिस के लिए लेट हो रहा हूँ और तुम्हें नाष्टे की पड़ी है लेकिन आप तो नौ बजे ओफिस जाते हो अभी तो आठी बजे है तो अब तो मुझे से जबान भी लडाओगी पिटा छोड़े से यह छोटे लोग है इनको समय की पाबंती का क्या पता इसके घर में कभी कोई ओफिस गया हो मैंने फोन पर सब कुछ सुन लिया है मैं पता लगा कर रहोंगे कि तुम कहां जा रही हो माधव वहाँ से चला गया माधव के जाने के बाद मानवी बोली माईजी घर का को समान खत्म हो गया है मैं समान ले निकले जा रही हूँ तुझे बड़ी जल्दी है समान लाने की, सीधा सीधा क्यों नहीं बोलती कि तुझे घूमने के लिए जाना है, तुझे आए होए चार दे नहीं होए और घर का समान लाने की बात कर रही है अरे माधव की माँ, इसमें गलत भी क्या है, बेचारी जब से आई है तब से घर से बाहर भी नहीं निकली, थोड़ा घूम फिर लेगी तो यहां से बाहर निकल कर थोड़ा मन हलको हो जाएगा बेचारी को जाने भी दो, वैसे भी मुझे कुछ काम है, तो मैं सामान नहीं ला पाऊंगा, मान वी ही ले आएगी, आखर उसे भी तो घर की जम्यदारी समान नहीं है अगर तुम भी जाना चाहो तो तुम उसके साथ चली जाओ मैं इसके साथ क्यों जाओ, मुझे लोगों के ताने सुनने में कोई भी दिल्चस्पी नहीं है, वैसे भी मैं बहुत ताने सुन चुकी हैं इसको लेकर बेटी तुम जाओ, ये तो हमारे घर में चलता ही रहता है माजी अब क्या बोल रही है, मैं तुसर बाजार से समान लेकर आए हूँ बाजार में इतनी फीड होती है, इसलिए मुझे ज़्यादा समय लग गया हाँ हाँ, जैसे मैं तुको पर समान लेने बाजार में गए ही नहीं हूँ अब यहाँ खड़ी-खड़ी बाते मत बना, घर का काम कर ले, मुझे बहुत जोर सी भूक लगी है, जलती से खाना बना ले मानवी के जन में जाकर खाना बनाने लगती है, लेकिन मानवी के मन में वही बात चल रही थी माथव ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? कौन है जो मेरी मदद कर सकता है? क्या मैं मीत को यह सब पता करने के लिए बोलू? नहीं, मीट मेरी बात क्यों मानेगा, वो तो मुझसे नफरत करने लगा है और उसमें इसके कोई गलती भी नहीं है, अकर कोई मेरे साथ ऐसा करता तो शायद मैं भी उसे माफ नहीं कर पाती मानवी और प्रीट कॉलेज में बैठे हुए थे, मानवी तो इतनी उदास ना हो, जो भी होगा सही हो जाएगा कुछ सही नहीं होगा, तो जानती है, मीट मुझे कितना प्यार करता है, और मैं भी मीट को कितना प्यार करती हूँ हमें कुछ ऐसा करना होगा जिसमें मीत मुझसे खुद ही दूर हो जाए तू तो मेरी सबसे अच्छी दोस्त है तू मुझे बता कि मैं क्या करूँ सच्छे प्यार को यदि धोका दे दिया जाए तू सच में प्यार करने वाला इंसान टूर जाता है क्या मतलब है तेरा प्रीत मैं किसी और लड़के से अफेर शुरू कर दू नहीं मैं ऐसे नहीं कर सकती मैं खब कह रही हूँ कि शुरू कर बस तुझे ऐसा दिखाना है जैसे कि तुम मीत को प्यार नहीं करती बागे सब मैं समाल लूँगी ठीक है जब मीत आएगा मैं उसे बोल दूँगी कि वह मुझसे बात न करे उसके बाद मीत वहाँ पर आता है क्या हुआ मानवी तुम उदास क्यों बैठी हो मैं बिल्कुल भी उदास नहीं हूँ क्या मैं तुमें समस्ता नहीं हूँ तुम मुझे बताओ तो मैं सब सही कर दूँगा तुम जो बोलोगी मैं वही करूँगा तुम मुझसे बाते करना बंद कर दू मैं नहीं चाहती कि अब हम दोनों बात करें उस दिन के बाद से मीत मुझसे नफरत करने लगा होगा और वह मॉल वाली घटना को तो मुझे आज तक समझ नहीं आई वह लड़का कौन था? जिसे मीट मेरा boyfriend समझ रहा था वो तो महज एक इतिफाक था मुझे मम्मी के लिए कपड़े लेने थी मुझे मॉल चलना चाहिए महाँ पर अच्छे कपड़े मिलते हैं मानवी मॉल में कपड़े लेने जाती है मीट भी वहाँ पर मानवी के लिए चॉकलेट लेने आया हुआ था मानवी कपड़े लेकर बाहर आती है तब ही वहाँ लड़का आता है एक्सक्यूज मी क्या आप मुझे बता सकती हैं कि पास में कोई A.T.M. है क्या? मीट चॉकलेट गिरा कर चला जाता है मानवी रोते हुए चॉकलेट उठाती है यह सब कैसे हुआ मुझे नहीं पता वह लड़का कौन था मैं तो जानती भी नहीं थी और मीट को लगा कि वह मेरा बॉइफरेंड है सच में अच्छी पित्तिफाक है यह जिंदगी भी न ना जाने क्या क्या खेल खेलती रहती है मानवी है सोचते हुए भूल गई थी कि वह खाना बना रही है उसकी सबजी के जलने के महक पूरे घर में घुमने लगी थी उसकी सास वहां आकर यह तु क्या कर रही है सारी सबजी जला दी तुझे खाना बनाना आता नहीं है क्या ही भगबान मेरे तु करब ही फूट गए है कैसी भू मिली है इससे अच्छा तो मैं माधव की शादी अपनी दोस्त की लड़के से कर देती तो बहुत अच्छा होता अब खड़ी खड़ी मेरा मूबत देख जल्दी से यह सब साफ कर दे मानवी सब साफ करने लगती है आगली सुभ़ मीट अपने ऑफिस चला जाता है ऑफिशल सूट में मीट बहुत स्मार्ट लग रहा था जैसे कोई फिल्म का हीरो हो उसे देखकर ऑफिस के आसपास की लड़के आपस में बोले क्या परसनेल्टी पाई है यार इसे तो मॉडल होना चाहिए था यह कहां कंपनी में आ गया है मीट अपने बॉस से मिलता है बॉस उसको सारा काम बता देती है मीट एक समझदार लड़का था तो वह काम बहुत अच्छे से करता है यह लड़का तो मुझे लंबी रेस का घोड़ा लग रहा है यह जौब इसके लिए नहीं बनी लगता है किसी मजबूरी की वजह से यहां पर आ गया है बॉस मीट के पास जाता है और बूलता है मीट यह सुनकर खुश हो गया उसके पहले ही दिन इतना अच्छा ओफर मिल गया वे खुश होकर हां बोल देता है बॉस उसको अपना कार्ट देता है और चला जाता है तभी पूरीट का फोन मीट के पास आता है हलो मीट कैसा रहा तुमारा आफिस का पहला दिन? पूरीट मज पूछो यार क्या हुआ? काम में मन नहीं लगा क्या? या काम पसंद नहीं आया ऐसा नहीं है तुम्हें पता है मेरे बॉस ने मुझे एक नई जॉब आफर की है कार शोडूम की मैं वहाँ पर सीधा मैनेजिंग डाक्टर बना हूँ गुट अब तो तुम्हें एक बड़े आदमी बन जाओगे फिर तुम मुझे भूल जाओगे न प्रीट तुम कैसी बाते करती हो तुम्हें याद है ना मैंने तुम्हें कुछ कहा था कल तुमने जो कहा था मैं उसे अब तक नहीं भूल पाई मीट और क्यान्वी मीट हाँ क्यों नहीं मैडम जी और मुझे लगता है कि ये सब तुम्हारी वज़े से ही हुआ है अगर तुम मुझे वो सब भुला कर आगे बढ़ने के लिए ना बोलती तो शाद आज मैं वहीं पर बढ़ा हुआ होता तुम सच में मेरे लिए लगी हो खुद के बारे में ऐसी बात सुनकर मीत को मिलूँगी तो मैं उसे अपने मन में चिपी हर बात पता दूँगी अब मुझे बस शाम का इंतजार करना है यह शाम मेरे लिए बहुत खास होने वाली है प्रीत की वज़े से ही मैं इस मुकाम पर पहुँच पाया हूँ मुझे लगता है मानवी के बाद प्रीती मेरे सचा जिवन साथी बन पाएगी क्या मुझे उससे इस बारे में बात करनी चाहिए जो भी हो अब शाम को देखा जाएगा मुझे इस रास का पता लगाने के लिए अंजना से बात करनी होगी उससे बात करके है मुझे सब बाती समझ में आ सकेंगी लेकिन अंजना मुझे यह सब सच नहीं बताएगी मुझे कुछ और जरिया ढूरना होगा उससे यह सब सच उगलवाने के लिए मुझे प्रीत से बात करनी चाहिए वही है जो मेरी मदद कर पाएगी मानवी प्रीत को फोन करती है हलो प्रीत कैसी है तू मानवी मैं ठीक हूँ तुम बताओ कैसी हो शादी के बाद तो तुम मुझे भूली गई आज कैसे याद किया प्रीत मैं एक प्रॉब्लम में फस गई हूँ ऐसी के प्रॉब्लम आ गई अभी तो शादी को चार दिन भी नहीं हुए मानवे उसे सब कुछ बताती है सच में ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है जिस लड़की के लिए तुने अपने प्यार को छोड़ दिया वो तेरे साथ ऐसा कर रहा है मैं अंजना से बात करती हूँ प्रीत ध्यान रखना उसे बात करते समय यह नहीं लगना चाहिए कि तो उसके बारे में सब कुछ जानने की कोशिश कर रही है तो चिंता मत कर मैं सब कुछ संभाल लूँगी मैंने मानवी को बोल तो दिया है लेकिन मैंने अंजना से कभी ऐसे बात नहीं की मुझे नहीं लगता कि वे मुझे ऐसे ही सब बता देगी मुझे कुछ और शाल चलनी पड़ेगी सोचना तो पढ़ेगा कुछ न कुछ मानवी अपनी कमरे में बैठी हुई सोचती है अगर माधव अंजना को इतना प्यार करता है उसने जरूर यहां पर कुछ छुपाया होगा जिससे मुझे सच को सामने लाने में बहुत मदद मिल सकती है मुझे यहां पर तलाशी करने चाहिए वे माधव के अलमारी को खोल कर चेक करने लगती है मानवी ने जही सोचा था अलमारी चेक करते वक्त उसे एक डायरी मिलती है यह डायरी कैसी है? क्या इसमें कुछ छुपा हुआ है? मानवी डायरी खोलती है उसमें अंजना और माधव की एक फोटो रखी हुई थी वे फोटो निकालते हुए बोली इतना बहुत है मेरी लिए मैं आज माधव से इस पारे में बात करके ही रहूँगी मानवी की सांस बहार से चिलाते हुए बोली तो कहां चली गई है? सारा काम फैला पड़ा है जब देखो अपनी कमरे में ही घुसी रहती है कुछ काम भी समय पर कर लिया कर सास मानवी के कमरे में आ जाती है फैला हुआ सामान देखकर सास बोलती है ही भगवान ये तुने कमरे का क्या हाल बना रखा है कमरे को समेटने के बजाए तुने सारा सामान इधर उधर फैला दिया है मैंने सामान नहीं फैलाया है मैं तो बस अलमारी में रखे चीज़ों को सही तरीके से लगा रही हूँ मैं थोड़े समय बाद ये काम खत्म करके घर का काम कर लोगी पता नहीं इसके दिमाग में क्या चल रहा है क्या चौन बिन कर रही थी मुझे क्या मतलब इसका काम यही जाने माधव कमरे में जाकर देखता है माधव कमरे में जाकर देखता है उसके अलमारी से समान बाहर बिखरा हुआ पड़ा था वह गुस्से में बोला ये तुम क्या कर रही हो और मेरा सारा समान बाहर क्यो फेका हुआ है तुम्हें क्या जरूत पड़ी थी मेरे अलमारी को खुलने की? इसमें गुस्सा करने के क्या बात है? मैं तो समान को सही तरीके से रख रही थी. सारा समान देखो कैसे फैला पड़ा हुआ है. माधव ने देखा, बैटके एक तरफ डायरी रखी हुई है. कहीं इसने ये डायरी तो नहीं खोली थी. इसमें मेरी और अंजना की फोटो थी. क्या इसने वो फोटो तो नहीं निकाल ली? माधव नायरी को उठाता हुआ बोला. जल्दी से मेरे अलमारी को पहले जैसी कर दो. और अपना दिमाग कम चलाय करो. मेरे समान को छूने की कोई जरुवत नहीं है. माधव डायरी को लेकर वहां से बाहर निकल जाता है. डायरी खोल कर देखता हूँ. क्या वो फोटो अभी भी इसी में रखा हुआ है? माधव डायरी खोल कर देखता है. ओफ, चलो अच्छा हुआ. उसने फोटो नहीं देखा. वड़ना तो फाल्तु में बखेला खड़ा कर देती. अंजना का फोन माधव के पास आता है. हेलो माधव, क्या तुम घर पहुँच गए हूँ? हाँ अंजना, मैं घर पहुँच गया हूँ. माधव, तुम घबराय हुए क्यो हो? मैं घबराय हुआ नहीं हूँ. आज माधवी ने मेरे अलमारी में समान लगाने के लिए, सारा समान बहार निकाल लिया था. वो तो अच्छा हुआ, कि मेरी डायरी में रखा हुआ तुम्हारा और मेरा फोटो. उसने नहीं देखा. वरिना तो न जाने क्या होता? तुम उसे इतना डरते क्यो हो? वे कौन सा हमीशा तुम्हारी साथ रहने वाली है? अगर कुछ कहेगी तुम उसे तलाग दे देना. तुम्हारा साथ निभाने के लिए मैं हो न? मैं हर पल, हर दम तुम्हारी साथ रहूंगी. छोड़ो भी उसकी बाते, अपनी बाते करो माधव को बात करता देख मानवी बोली यह जरूर उससे ही बात कर रहा होगा लेकिन मैं भी कुछ नहीं कर सकती प्रीट सोच ही रही थी मैं केसे अंजना के बारे में पता करूँ अंजना प्रीट के पास फोन करती है हलो प्रीट कैसी हो? माफ कीजिए मैंने आपको पहचाना नहीं हरे मैं तुम्हारी क्लासमेट अंजना भूल गई क्या? तुम और मानवी बहुत अच्छे दोस्त हो मुझे यह बात बहुत अच्छे से पता है तो मुझे मानवी के बारे में ही तुमसे कुछ बाते करनी थी हाँ हाँ भूलो क्या हुआ? क्या तुम फ्री हो? अगर फ्री हो तो मुझसे आखर मिलो अब शाम हो गई थी फ्रीट सोचने लगी थी शाम को तो मुझे मीट से भी मिलना है और अंजना मुझे अपने पास बुला रही है मुझे अंजना के पास जाना चाहिए या मीट के बास अभी मानवी के मदद करना जादा ज़रूरी है मैं तो अंजना के पास ही जाती हूँ वे अंजना को फोन करके बोलती है अंजना मैं आ रही हूँ तुम कहां पर हो? तुम्हारे घर के पास जो मॉल है, वह ही पर मिलते हैं कुछ देर बाद दोनों मॉल में मिलते हैं कहां हो अंजना? कैसे मुझे फोन करके यहां पर बुलाया? यार मुझे तुछ से एक बात करने थी क्या यह बात सच है? अगर वह किसी लड़के से प्यार करती होती तो माधव से शादी थोड़ी ना करती हाँ एक लड़का उसका best friend जरूर है लेकिन वो तो मेरा boyfriend है क्या तो मीत की बात कर रही हो हाँ उसी की बात कर रही हूँ मीत मेरा boyfriend है मुझे बस यही जानना था लेकिन अंजना तुम यह सब क्यों जानना चाहती हो मुझे भी तक समझ नहीं आया मुझे बातों को जादा खुमाना तो नहीं आता इसलिए मैं सीधा सीधा तुमें बता देती हूँ माधव मेरा boyfriend था मेरी family एक middle class family है जिसे माधव के घरवाले हमारे शादी करने के लिए तयार नहीं थे तो हम दोनों ने यह plan बनाया कि माधव की शादी किसी और लड़की से करा देंगे फिर उनके तलाग के बाद उसके घरवाले मेरी शादी माधव से करने पर मजबूर हो जाएंगे ये तुम क्या कह रही हो मजाग करने के लिए तुम्हें मैं ही मिली थी क्या अब जो सच है वो बता दो क्योंकि मुझे पता है माधव एक अच्छा लड़का है और वह मानवी को बहुत प्यार करता है वह मानवी को इतना प्यार करता है कि उसके घर परिवार को देखे बिना उसने मानवी से शादी करने के लिए हाँ कर दी थी इस पर अंजना गुसा हो गई और बोली वह मानवी को फ्यार करता है My foot वह थोड़ा सा भी मानवी से लगाब नहीं करता मानवी के संदर्टा को हासल करने के लिए है उसने यह सब किया है मैं कुछ समझी नहीं तुझे याद है जब हमारी कॉलेज का एक फांक्शन था तो हम सब ने एक फोटो कीची थी मैं माधव से मिलने गई तो माधव ने में फोटो देखी फोटो में मानवी पिती जिसे देखकर माधव बोला ये लड़की मुझे बहुत अच्छी लग रही है अगर ये मुझे मिल जाए तो क्या कहने लेकिन तुम तो उसकी गर्फरेंड थी ना फिर तुम्हारे होते हुए दूसरी लड़की के चाहत क्यों थी उसके दिल में तो क्या फरक पड़ता है वे मुझे ही प्यार करता है और मुझे इन सब चीजों से कोई फरक नहीं पड़ता कि वे दूसरी लड़की को ये पसंद करता है या नहीं तो फिर क्या हुआ फिर मैंने माधव से कहा कि अगर मैं तुमको इस लड़की से मिलाद हूँ तो क्या तुम उससे शादी करो फिर उसके बाद तुने माधव को मानवी के बारे में सब बता दिया और माधव ने अपने घरवालों को रिष्टा लेकर मानवी के या भेज दिया तु तु बहुत समझतार है आगी की कहानी खुदी समझ गए मुझे बताना ही नहीं पड़ा लेकिन बस अब मैं ये चाहती हूँ कि कि किसी तरह से मानवी माधव का साथ छोड़ दे प्रीट के पास मीत का फोन आता है प्रीट तुम कहा हो? मैं तुम्हारा अंतजार कर रहा हूँ तुमने कोई फोन वगेरा भी नहीं किया है मीत मैं एक प्रॉबलम में हूँ मुझे लगता है कि हम आज नहीं मिल पाएंगे तो हम कल का प्लान करते हैं कोई बात नहीं प्रीट मैं कल का इंतजार कर लोगा वैसे अगर तुम्हें मेरी जरूरत हो तो बता देना मैं तुम्हारी मदद करने के लिए आ जाऊंगा अरे नहीं ऐसे भी कोई प्रॉबलम नहीं है फोन रखकर प्रीट सोचती है कि मुझे मानवी के बुराई करने चाहिए जिससे अंजना मुझे पर और ज्यादा विश्वास करके सब बता दे अंजना तुमने अच्छा किया जो मुझे बता दिया वैसे मानवी मुझे भी पसंद नहीं है वैं बहुत ही घमंडी लड़की है उसे अपनी सुन्दरता पर बहुत घमंड है इसलिए मैंने उसकी शादी के बाद उसे बात करना ही छोड़ दिया इसलिए मैं माधव का साथ छोड़ना भी नहीं चाहती हूँ तो मैं कोई काम फ्री में क्यों करो तुझे उसकी किमत चुकाने होगी मैं कोई भी किमत चुकाने के लिए तयार हूँ तुम मुझे बता मैं और माधव मिलकर तेरी हर ख्वाहिश को पूरा कर सकते हैं इसके बदले तुम्हें मुझे 10 लाक रुपे देने होंगे बोलो सौदा मंजूर है अपने प्यार को पाने के लिए माधव 10 लाक या कितने रुपे भी दे देगा तुम पैसों के चंदा मत करो तुम बस मानवी को हमसे दूर करने का कोई तरीका निकालो अब मैं चलती हूँ मैं जाकर ऐसा गेम खेलती हूँ कि मानवी खोद ही माधव को तलाक देने के लिए मजबूर हो जाएगी प्रीत वहां से आ जाती है और अपने घर पर बैठ कर सोचती है माधव ने मानवी को इस्तिमाल करने के लिए ही बस उसे शादी की थी कितना मतलब ही है ये लड़का और कैसी है अंजना जो अपने ही बॉइफिन को ऐसी अयाशी करने के लिए किसी लड़की की जिंदगी तक से खेल सकती है मुझे मानवी को सच बता देना चाहिए मैं मानवी को सच बता देती हूँ अरे नहीं नहीं ऐसे बताना सही नहीं होगा मानवी को मेरी बात एक कहानी लगेगी मुझे ये प्रूफ करना होगा कि मैं सही हूँ रात में माधव, मुझे तुम से कुछ बाती करनी है हाँ जल्दी बोलो, मुझे नीनद आ रही है, सुबह ओफिस के लिए भी निकलना है मुझे पदा है, तुम आज ओफिस नहीं गए थे, बलकि किसी लड़की से मिलने गए थे ये तुम क्या कह रही हो, तुम्हारा दिमाग तो सही है, मैं किसी लड़की से मिलूँगा वही लड़की जिसका फोटो तुम्हारी डाइरी में था, अब तुम मुझे बताओ कि वह कौन थी मानभी माधव से फोटो के बारे में पूछती है क्या जानना है तुम उस फोटो के बारे में, वैसे भी तुम उस फोटो के बारे में जानकर क्या करोगी माधव बात को खुमाओ मत, मुझे बताओ कि फोटो किसका था, और तुम्हारी डाइरी के अंदर ये क्या कर रहा था वो मेरी दोस्त अंजना का फोटो है वो मेरी सबसे अच्छी दोस्त है वे तुम्हारी दोस्त है या फिर कुछ और आखिर तुम कहना क्या चाहती हो वही जो तुम मुझसे चुपा रही हो मुझे बताओ कि क्या वे जिर्ट तुम्हारी दोस्त है अगर तुम नहीं मानती तो सुनो, अंजना मेरी सब कुछ है, मैं उसी से शादी करना चाहता था अगर वे तुम्हारी सब कुछ है तो फिर तुमने मत से शादी क्यों की, क्यों मेरी जिन्दकी को खराब किया, तुमने उससे शादी क्यों नहीं की तुम्हारा पहले दिन से ही मुझे लेखर बरताव बदल गया तब मुझे शक हुआ कि तुम मुझे प्यार नहीं करते और उस दिन अंजना का फोन मैंने सुना था तब मुझे लगा कि मुझे सच में बहुत बड़ी गल्दी हो गई है तुम से शाधी करके तुम मेरी जिद थी और मुझे जिस चीज की इच्छा होती है मैं उसे पाकरी रहता हूँ कितनी गिरी हुई सोच है तुम्हारी एक लड़की की जिन्दगी को तुम चीज बोलते हो तुमने मेरी जिन्दगी के साथ खिलवार किया है तुम्हें जो सोचना है सोच लो तुम मेरी पत्मी हो और अब मेरे साथ ही रहोगी तुमने ये सब सोच भी कैसे लिया कि सब को जाने के बाद भी मैं तुम्हारी साथ रहूँगी मैं आज ही तुम्हें छोड़कर जा रही हूँ माधव गुसे से चिलाता हुआ बोला अरे तुम्हें क्या छोड़ेगी जा मैं तुझे ही छोड़ता हूँ नहीं रहना मुझे तेरे साथ उन दोनों की आवाज सुनकर मानवी की सास ससर वहाँ पर आते हैं क्या हुआ मानवी तुम लोग लड़कियों रहे हो माधव से ही पूछ लीजिए मैं क्यों लड़ रही हूँ मेरी होती हुई भी इसका किसी और लड़की से अफैर चल रहा है अकर यह सब कुछ तुम लोग पहले से ही जानते हैं तो मेरी शादी इससे क्यों कराई क्यों मेरे जिनकी खराब करी बिटा मुझे तो इस बारे में कुछ भी नहीं पता था बलकि मुझे तो मानव नहीं कहा था कि वो तुमें पसंद करता है और तुमसे शादी करना चाहता है तुम चुप रहो अगर माधव किसी और लड़की से प्यार करता है तो इसमें गलत भी क्या है अरे माधव एक अमीर घर का लड़का है और उसी किसी चीज की क्या कमी है अगर वे किसी लड़की से प्यार करता भी है तो मुझे नहीं लगता कि वे गलत है क्योंकि वे तो अमीर लड़कों का शौक होता है ये तुम क्या बोल नहीं हो ये कोई शौक नहीं है किसी की जिंदगी खराब करना कोई शौक नहीं हो सकता वे माधव को एक चाठा मारता है मुझे घिन आती है तुझे अपना बेटा बोलते हुए तुझे मानवी से शादी नहीं करनी थी तो क्यों मुझे कहा कि तुझ मानवी को पसंद करता है अगर मुझे एक बार बोला होता मैं तेरी पसंद की लड़की से ही तेरी शादी करा देता पिता जी मैंने मा को बोला था कि मैं किसी लड़की को पसंद करता हूँ लेकिन माने मुझे ये कहकर चुप करा दिया कि वो लोग बहुत गरीब है शादी के रिष्टे को अमीरी या गरीबी से नहीं तोला जाता ये तो एक पवित रिष्टा होता है प्यार का पवित रिष्टा जो साथ फेरों के बाद और पक्का हो जाता है लेकिन तूने इस रिष्टे को शर्मसार किया है अब जो हो ना था स हो गया फाल तुम्हें मेरे बेट पर गुस्सा ना करो मैंने आज तक तुम्हें कुछ नहीं कहा लेकिन आज मुझे एहसास होता है कि काश काश मैं तुम्हें पहले ही टोक दिया करता मैं सिर्फ ये सोच कर चुप था कि मेरी पतनी को खुश रखना मेरा ही करता व्या है पाधव की जगे हमारे घंड में कोई लड़की होती और उसके साथ ये सब होता तो तुम्हें कैसा लगता शायद तुम्हें तब समझाता कि एक लड़की की जंदगी से खेला क्या होता है तुम्हें कर देख कर बोला कि इसकी जंदगी के साथ ऐसा खिलवार होने वाला है तो मैं कभी भी इसको घर की दहली इस पर कदम तक नहीं रखने देता पिता जी मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं है तुमने वही किया जो एक पिधा को करना चाहिए था शायद मेरी ही किसी जंद का ये पाप होगा ज मुझे ऐसे लड़के से शाथी करने पड़ी जो इतना गिरा हुआ है अपने जबान को लगाम दो मानवी तुम हद से ज्यादा बढ़ती जा रही हो हद से ज्यादा तुम मैं अब बढ़ूंगी मानवी आगे बढ़कर माधव को बहुत तेज तमाचा मारती है और वहाँ से जाने लगती है माधव इसको जाने दे आखिर यह कहा जाएगी इसको रोती भी लगती घूम कर आना तो हमारे पास ही होगा अब मैं इससे शाटे का पदला लूँगी मानवी अपने घर की तरफ निकलती है रात के अंधेरी में मानवी अकेली जा रही थी तभी उसके बराबर में एक एक्टिवा आकर रुकती है एक्टिवा पर बैठी लड़की बोली क्या हो मानवी कहा जा रही हो मानवी देखती है वह अंजना है उसे देखकर मानवी का माफ नहीं करूंगी. वे मुझे अपने घर में रहने की जगह दे पाएंगे आखिर कुछ भी हो, वो मेरी माबाप है जो भी होगा सही ही होगा टिंग टॉंग हाँ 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 होरर सिटी लोट आया है गाइस बहुत दिनों बाद वापसी की हूँ मुझ बिन शमा बुझी बुझी सी थी पर अब नहीं होगी लोट आया है होरर सिटी अपनी वही डरावनी कहानियों के साथ जहां डर का मतलब मुझ जैसी हसी ना होगा हाँ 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 अपसे देखना ना भूले होरर सिटी की रसबरी कहानी गुंगरू ऐसा सोचकर मानवी अपने घर के तरफ चलने लगती है मानवी वह घर बहुत जाती है मानवी को इस हालत में देखकर उसके पिता बोले क्या हुआ मानवी बेटा तुम अकेले आई हो और ये क्या हाल बना रखा है तुमने अपना दमाज जी कहा है नाम नलो उसका वह तुम्हारा दमाद बनने के लायक नहीं है उसने मेरे जिंदगी से खिलवाड किया है मैं उस घर में दुबारा नहीं जाना चाहती ऐसा क्या कर दिया माधवने जो तूसके बारे में ऐसा बोल रही है मेरे होते हुए भी वह किसी और लड़के से प्यार करता है मुसके साथ खूमता फिरता है तू क्या हुआ वह अमेर लोग है और वैसे भी वह किसी के साथ खूमता है तो क्या तुझे किसी चीज की कमे तो नहीं होने देता न उसके पास इतना पैसा है तेरी हर कमी को पूरा कर सकता है मा पस तब चुप करो तुम्हारी बातों में आकर ही मैंने मीत को छोड़ कर मा थफ से शादी की और उसका मुझे यह सिला मिला मा तुम क्यों नहीं समझ पाती कि पैसा ही सब कुछ नहीं होता पैसे से सब कुछ सही नहीं हो पाता मा तु छुप कर, तुझी कुछ नहीं पता है सुनो जी, उनसे बात करो और उसको वापस छोड़ कर आओ बस, मैंने तुभारी बहुत सुन ली अब मानवी इसी घर में रहेगी वो उस घर में कभी नहीं जाएगी मानवी अपने पता के गलित लगकर रोने लगती है यह देखकर मा भोली इन दोनों बाप बेटी का तो यही ड्रामा खतम नहीं होता मा वहाँ से चली जाती है प्रीत मानवी को फोन करती है हेलो मानवी कैसी है तू मानवी अपने आसो चुपाते हुए बोली प्रीत मैं सही हूँ तू पता कैसी है मैंने बहुत सूचा यार तुझे सचा ही ना बताओ लेकिन मैं क्या करो खुद को रोक नहीं पाई सर्च तो ये है कि माधव तुझे प्यार नहीं करता वो तू अंजना को प्यार करता है मुझे पता चल गया है बहन कि मेरे साथ एक खेल खेला गया है माधव मुझे बिलकुल भी प्यार नहीं करता मैं उसको छोड़कर अपने घर आ गई हूँ ये तुने क्या किया मानवी? मैंने चो किया सही किया, बस मैंने एक ही काम गलत किया था, कि मैंने मीत को छोड़ा, और यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी, काश मीत मेरी सिंदगी में होता, तो सब कुछ सही कर दीता, तो मीत तुछ से दूर है ही कहा, वह आज भी तेरी सिंदग अंजना माधव को फोन करती है माधव, क्या सब कुछ सही है? मैंने मानवी को रोते हुए देखा है वे मुझे ना जाने क्या-क्या बोल रही थी तुम चिंता ना करो डियर, वो मुझे छोड़ कर चली गई है अब हम दोनों को एक होने से कोई नहीं रोक पाएगा अब तुम मानवी मेरी जिन्दगी से जा चुकी है मैं तुम से शादी करके तुम्हे अपना जीवन साथ ही बनाऊँगा मानवी के साथ सच में बहुत गलत हुआ अब तुम मीथ ही है जो सब कुछ सही कर सकता है मुझे से बात करने पड़ेगी प्रीत मीथ से बात करती है मीथ तुम कहा हो? बस तुम्हें याद कर रहा था कैसी हो तुम? आज तुम मिलने भी नहीं आई और तुम किस प्रबलम में थी? तुमने मुझे बताया भी नहीं मैं तुम्हें बताना तो नहीं चाहती थी लेकिन क्या करूँ बताना ही पड़ेगा मीत सचाई यह है कि मानवी आज भी तुम्हें उतना ही प्यार करती है जितना प्यार तुम्हें कल करती थी मैं उसको भोल चुका हूँ प्रीत अब मुझे उसकी आद मत दिलाओ बड़ी मुश्किल से मैंने खुद को संभाला है तुमने तो खुद को संभाल लिया मीट लेकिन मानवी पूरी तरह से विखर चुकी है एक बस तुम ही हो जो उसका सहारा बन पाओगे प्रीत तुम कहना क्या चाहती हो मुझे साफ साब बताओ मानवी की शादी एक धोका थी अंजना और माधम ने मिलकर उसके साथ धोका किया है माधम ने महज उसे पाने के लिए उससे शादी का नाटक किया अब मानवी सब को छोड़कर अपने घर वापस जा चुकी है लेकिन मानवी माधम को प्यार करती थी ना फिर मैं तो उसके लिए कुछ था ही नहीं उसने जो मेरे साथ किया मैं उससे कभी नहीं बोल पाऊंगा उसने तुम्हाने साथ कुछ नहीं किया वे असब करने के लिए मैंने ही उसे बोला था ये तुम क्या कर रही हो तुमने उससे ऐसा क्यों बोला था क्योंकि मानवी चाहती थी कि तुम उससे भूल जाओ लेकिन वे खुद तुमसे यह नहीं कह सकती थी वे तुमसे यह कहती भी तो तुम उसकी बातों पर विश्वास नहीं करते इसलिए मैंने ही उसे यह सब करने के लिए कहा था लेकिन उसने मेरे साथ ही क्यों किया वो मुझे सीधा सीधा बोल भी सकती थी ना कि मैं किसी और से शादी कर रही हूँ मीत तुम समझने की कोशिश करो वे तुम्हें कितना प्यार करती थी क्या वे तुम्हें रोता हुआ छोड़ दीती और क्या तुम उससे दूर रह पाते मुझे नहीं लगता यह सब हो पाता वे अपने मादा पिता के हाथों मजबूर थी एक लड़की की मजबूरी तुम शायद नहीं समझ पाओगे मीत प्रीत मानवी को मुझसे जादा शायदी कोई समझ पाएगा अब तो मुझे भी लग रहा है कि उसे मेरी जरूरत है मैं उसकी हर तरह से मदद करूँगा मुझे पता है मानवी अब मेरी शायदी हो पाएगी लेकिन उसके साथ किये गए धोके का बदला मैं जरूर लेका रहूँगा उसके लिए तुम्हें मेरा साथ देना होगा तुम ऐसा क्या करो कि जो मानवी को माधर वापस मिल जाए मैं तुम्हें मेरा साथ देने के लिए तयार हूँ मीत कैसे लेगा मानवी का बदला क्या करेगा मीत क्या माधर और अंजनार शादी करके खुश रह पाएंगे जानने के लिए जुड़े रहे हमारी कहानी संजोग प्यार का के साथ